सहजन्वा पुलिस ने दो लुटोरों को गरिफतार किया है जिसके सम्मंद में स्पी साउथ अरुन कुमार सिंग ने पुलिस लाइन के वाइट हाउस सभागार में प्रिसवारता करते हुए बताया कि मुख्विर की सूशना पर दो अभिपतों को सेंट जेवियर्स स्कूल मह पर मोड के पास से गरिफतार किया गया है जिनके पास से दो मोबाइल तथा एक मोटर सैकल को बरामत किया गया है जिनकी पहचान इमतियाक अंसारी पुत्र जैनुद्दीन अंसारी निवासी भपसा थानागीडा जनपद गुरगपूर दूसरा सागर करनौजिया यरफ मान पुत्र नंदलाल निवासी पिप्रावार्ड नंबर नौ थाना सहजनवा जनपद गुरगपूर के रूप में हुई है एसपी साउथ ने बताया कि दोनों अभ्यक्तों ने पूच्टाश में बताया कि पूरू में सीहा पार उवर ब्रिज के पास से मोबाइल को लूटा थ तथा थाने में मुकदमा पंजिकरित हुआ था जिनको गिरिफतार कर जेल भीर दिया गया गिरिफतार करने वाली टीम में सहजनवा थाने के उपनिरक्षक अनीश कुमार सर्मा कॉंस्टेबल आलोक कुमार सिंग उदै कुमार शामिल रहें इस संबन्द में गुरगपूर इस से बात करते हुए स्पी साउथ और उनकुमार सिंग ने कहा रख करेंटार करें है कुमार सिंग्स कट्राइबल में दखना कुमार सोचसरा में घ्यव साउथ जेए हूए मिन सुपारिको कट्राम सोचसरा में पहरा भाल शेयर धात। कपट शंग नंदी हैनु आलो का भाल समतना। ठाना साजन्मा की है जहां एक लूट की घटना का खुलासा हुआ है मुकदमा प्रासंख्या 2 बटे 2022 में लूटा गया मोबाईल बरामद हुआ है उसके अलावा एकन ने मोबाईल और मोर्साइकिल भी बरामद हुई है वो किस घटना से संबंदित है उसके बारे में विवेचना से नाम प्रकास में लाया जाएगा उने भी अभी नेयाई का भिरक्षा में जेल भेज़े जाने के लिए माननी नेयाले के समख्ष पुलिस की टीम प्रस्तुत करने के लिए ले जा रही अपरादिक रिकार्ड इनकी अभी चुकि आज सवेरे सवेरे की ही इनकी गिरफतारी है और दूसरी साजनवा की गिरफतारी तो ग्यारा बजे के आसपास की है उसकी छान भी न की जा रहे है